Good morning friends, welcome back to my channel Soni education point. मैं आज आपके लिए लाया हूं क्लास बारहवीं की इतिहास की महत्वपूर्ण वस्तुनिष्ठ प्रश्न, जो आपके आगामी होने वाले एक फरवरी से इंटरमीडिएट के एग्ज़ाम के महत्वपूर्ण प्रश्न है। मुझे आशा और पूर्ण विश्वास है कि इस प्रश्न के उत्तर को आप जानकर याद करके आप परीक्षा में अच्छे अंक प्राप्त करेंगे। धन्यवाद। मैं लाया हूँ, पहला सवाल है, संविधान के निर्माण में कितना समय लगा? संविधान के निर्माण में दो वर्ष ग्यारह माह अठारह दिन लगे। दूसरा नंबर प्रश्न है, संविधान सभा की प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। तीन नंबर है, लॉर्ड माउंटबेटन ने वायसराय के रूप में पद ग्रहण कब किया? तो 24 मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस को। प्रश्न नंबर चार है, पाकिस्तान का पहला प्रधानमंत्री कौन था? उत्तर है लियाकत अली। पाँच नंबर सवाल देखेंगे, स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? लॉर्ड माउंटबेटन। छह नंबर सवाल है, भारत किस वर्ष गणतंत्र बना? तो भारत 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को स्वतंत्र हुआ था और गणतंत्र 26 जनवरी 1950 को हुआ। सात नंबर है, भारत के संविधान के पिता किसे कहते हैं? भारत के संविधान का पिता किसे कहा गया है? तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को संविधान का पिता कहते हैं। आठ नंबर है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक कौन थे? ए ओ ह्यूम। नौ नंबर है, महावीर का जन्म कहाँ हुआ था? तो महावीर का जन्म कुंडल कुंडलवन वैशाली में हुआ था। दस नंबर सवाल है, प्राचीन भारत में धर्म की शुरुआत किस शासक ने की थी? तो धर्म का संबंध जो है राजा अशोक से है, धर्म की शुरुआत अशोक ने किया था। अगला सवाल है, बुद्ध चरित की रचना किसने की? तो बुद्ध चरित जो है एक प्रसिद्ध रचना है जिसके रचनाकार है अश्वघोष। बारह नंबर सवाल है, बौद्ध धर्म की स्थापना किसने की? तो बौद्ध यानी बुद्ध, भगवान बुद्ध ने जो है बौद्ध धर्म की स्थापना की थी। तेरह नंबर सवाल है, बुद्ध के उपदेशों का संकलन है। बुद्ध ने जो उपदेश दिया था उनका संकलन किस पुस्तिका में है? तो वो पुस्तिका का नाम है विनय पिटक।
विनय पिटक में बुद्ध का उपदेशों का संकलन है। चौदह नंबर सवाल है, मगध साम्राज्य की स्थापना, मगध साम्राज्य की राजधानी थी, कहाँ थी? तो मगध साम्राज्य की राजधानी पाटलिपुत्र थी। पंद्रह नंबर है, मौर्य साम्राज्य, मौर्य वंश की स्थापना किसने की? तो मौर्य वंश का संबंध चंद्रगुप्त मौर्य से है। मौर्य वंश की स्थापना चंद्रगुप्त मौर्य ने की। सोलह नंबर सवाल है, गुप्त वंश का संस्थापक कौन था? गुप्त वंश का संस्थापक था श्री गुप्त। और प्रश्नों की दौर में महत्वपूर्ण प्रश्न, एक एक महत्वपूर्ण प्रश्न है जो आपके आगामी होने वाली परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण है। मुझे आशा और पूर्ण विश्वास है कि आप इन प्रश्नों को याद करके पढ़ के लाभान्वित होंगे और अच्छे से अच्छे अंक प्राप्त करेंगे। प्रश्न नंबर सत्रह को देखेंगे, इब्न बतूता किस देश से आया था? तो इब, इब, इब्न बतूता का नाम आता है मोरक्को से, मोरक्को से आया था। अठारह नंबर है, रिहला के रचनाकार कौन था? रिहला के रचनाकार कौन था? तो रिहला का रचनाकार इब्न बतूता है। उन्नीस नंबर सवाल को देखेंगे, किसने विजयनगर की यात्रा की? इनमें से किसने विजयनगर की यात्रा की? ऑप्शन जो है इसमें दिया हुआ है, ऑप्शन नंबर जो है सी है, निकोली कोंटो ने, कोंटी, निकोली कोंटी ने विजयनगर की यात्रा की। बीस नंबर सवाल है कि तेनाली राम, राम का संबंध किस राजवंश से है? तेन, तेनाली राम का संबंध किस राजवंश से है? तो इसका उत्तर होगा विजयनगर। इक्कीस नंबर है, कबीर दास किसके शिष्य थे? कबीर दास किसके शिष्य थे? कबीर दास किसके शिष्य थे? तो रामानंद के थे। ऑप्शन सी सही उत्तर है। आगे है बाईस नंबर कि बंगाल के प्रसिद्ध सेन कौन थे? बंगाल के प्रसिद्ध सेन यानी बंगाल में वो प्रसिद्ध थे और सेन के नाम से प्रसिद्ध थे। तो बंगाल के प्रसिद्ध सेन उनका नाम था चैतन्य महाप्रभु का नाम है। बंगाल के प्रसिद्ध सेन चैतन्य महाप्रभु को कहा गया है। अगला सवाल है, पावन पूजे हरि मिले किसकी काव्य पंक्ति है? तो यह कबीर की है।
नेक्स्ट है 24 नंबर में देखेंगे कि वल्लभाचार्य का जन्म हुआ आगरा, बेंगलोर, वाराणसी, श्रीरंगपट्टनम। तो 24 नंबर है वल्लभाचार्य का जन्म हुआ कहाँ हुआ? तो इसका ऑप्शन सी जो है सही उत्तर है वाराणसी में। 25 नंबर देखेंगे सिंधु घाटी सभ्यता की खोज राखल दास बनर्जी ने कब की? तो सिंधु घाटी सभ्यता की खोज जो है 1922 ईस्वी में हुआ था। इसका ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर है। नेक्स्ट है सिंधु घाटी सभ्यता जो है सिंधु सभ्यता मेसोपोटामिया संस्कृति की देन थी, यह कथन किसका है? तो यह कथन व्हीलर और गार्डन उपयुक्त दोनों का है। ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर है। व्हीलर और गार्डन यह कथन है। अगला प्रश्न है हड़प्पा संस्कृति के भवन निर्माण में ईंटों का अनुपात क्या था? तो ईंट जो लगा था उसका अनुपात हड़प्पा सभ्यता के भवन निर्माण में ईंटों का अनुपात कितना था? तो ईंटों का अनुपात था ऑप्शन नंबर डी सही उत्तर है एक अनुपात दो, दो अनुपात चार था। अट्ठाईस नंबर सवाल है सिंधु घाटी के निवासियों को किस धातु का ज्ञान नहीं था? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसको ध्यान से सुनेंगे और याद करेंगे कि सिंधु घाटी सभ्यता के निवासियों को, सिंधु घाटी के निवासियों को लोहा का ज्ञान नहीं था। ऑप्शन नंबर डी सही उत्तर है। उनतीस नंबर को देखेंगे कि कालीबंगान स्थित है, कालीबंगा राजस्थान में स्थित है। तीस नंबर है हड़प्पा सभ्यता का प्रशासन था, कैसा प्रशासन था? तो ऑप्शन नंबर डी है नगर पालिका जैसा उसका प्रशासन था। इकतीस नंबर को देखेंगे कि वेदों एवं पुराणों की संख्या है कितनी है भाई? तो वेदों की संख्या चार है और पुराणों की संख्या अठारह है। तो ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही उत्तर है। अगला है तक्षशिला विश्वविद्यालय कहाँ है? तक्षशिला का नाम जब ही आता है तो हमारी जेहन में यह आता है, अभी वर्तमान में पाकिस्तान में है। ऑप्शन नंबर डी सही उत्तर है। तैंतीस में है भारत का नेपोलियन किस शासक को कहते हैं? भारत का नेपोलियन बहुत ही प्रसिद्ध नाम है। भारत का नेपोलियन किस शासक को कहते हैं? तो चंद्रगुप्त टू को जो है भारत का नेपोलियन कहा गया है। अगला प्रश्न है चौंतीस नंबर, महर्षि व्यास द्वारा उत्पन्न संतान थी। तो महर्षि व्यास द्वारा जो है उत्पन्न संतान इनमें से सभी थी, Pandu, Dhritarashtra, Vidur. Option number D ये सभी। पैंतीस नंबर है घटोत्कच किसका पुत्र था? घटोत्कच किसका पुत्र था? तो मैं यह सवाल जो है का उत्तर डी होगा, भीम का पुत्र था। भीम ने हिडिंबा से कौन सी विवाह संपन्न किया था? भीम ने हिडिंबा से कौन सी विवाह संपन्न किया था? तो यह गंधर्व विवाह हुआ था। भीम ने हिडिंबा से कौन सा विवाह संपन्न किया? तो गंधर्व गं, गंधर्व विवाह कहते हैं। ऑप्शन सी सही उत्तर है। महाभारत के किस पर्व में वर्ण व्यवस्था का उल्लेख है? महाभारत के किस पर्व में वर्ण व्यवस्था का उल्लेख है? तो यह पर्व का नाम है सी है, बिल्कुल सही उत्तर सी में है, शांति पर्व है। अड़तीस नंबर है, कौन सा नगर पांडवों ने बनाया था? कौन सा नगर पांडवों ने बनाया था? पांडव का नगर है हस्तिनापुर। अगला है, पांडु का पत्नी का नाम क्या था? पांडु का पत्नी का नाम क्या था? तो कुंती था। नेक्स्ट है, कौरव और पांडव किस वंश के थे? कौरव और पांडव किस वंश के थे? तो वह नाम आता है कुरु वंश का। ऑप्शन सी बिल्कुल सही उत्तर है। नेक्स्ट है, काशी में किस प्रसिद्ध संत का जन्म हुआ? काशी में किस प्रसिद्ध संत का जन्म हुआ? तो वह संत का नाम है वल्लभाचार्य। बिल्कुल सही उत्तर ऑप्शन नंबर डी। बयालीस नंबर है, विजयनगर साम्राज्य के संस्थापक किस वंश के थे? विजयनगर साम्राज्य के संस्थापक किस वंश के थे? तो वह वंश का नाम है, नाम तुलुब आता है, लेकिन विजयनगर संस्थापक जो है किस वंश के थे? तो संगम वंश का नाम आता है। विजयनगर साम्राज्य के अंतिम शासक कौन था? विजयनगर साम्राज्य के अंतिम शासक कौन था? शासक कौन था? विजयनगर साम्राज्य का अंतिम शासक कौन था? तो कृष्णदेव राय। अगला प्रश्न है, सुल्तान उल हिंद किसे कहा गया? सुल्तान उल हिंद किसे कहा गया है? तो इसका उत्तर ये है ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती को। अपनी आंखों के सामने सती प्रथा देखकर कौन मूर्छित हो गया था? ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, जानने वाली है कि अपनी आंखों के सामने सती प्रथा क्या होता है कि जिसका पति मर जाता है तो सती प्रथा के अनुसार उसी चिता में, उसी आग में पत्नी जो है जल के मरती है। ये सती प्रथा हुआ। इसको देखकर जो है किसने किस कौन, किसने मूर्छित हो गया था? मतलब अपनी आंखों के सामने इस प्रथा को देखकर कौन मूर्छित हो गया था? तो इसका उत्तर है Ibn Battuta. Option number A बिल्कुल सही उत्तर है। पैंतालीस नंबर, मध्ययुगीन यात्रियों का सरताज किसको कहा है? मध्ययुगीन यात्रियों का सरताज किसको कहा है? तो इसका ऑप्शन बी बिल्कुल सही उत्तर है, मार्को पोलो को कहा है। छियालीस नंबर को देखेंगे, मुगल साम्राज्य के वास्तविक संस्थापक है। मुगल साम्राज्य के वास्तविक संस्थापक ऑप्शन बी सही उत्तर है, बाबर है। सैंतालीस नंबर है, अकबर का वित्त मंत्री कौन था? अकबर का वित्त मंत्री टोडरमल था। ऑप्शन बी बिल्कुल सही उत्तर। अड़तालीस नंबर देखेंगे कि फ-, अबुल फजल का आईने अकबरी कितने भागों में है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। आ, फजल का, अबुल फजल का आईने अकबरी पांच भागों में है। नेक्स्ट है, फतेहपुर सीकरी को राजधानी किसने बनाया? फतेहपुर सीकरी को राजधानी किसने बनाया? तो इसके में नाम आता है जहांगीर का, जहांगीर ने बनाया था। और यह पचासवां और अंतिम महत्वपूर्ण प्रश्न है, अकबर ने किस सन में दीन ए इलाही धर्म चलाया? अकबर ने किस सन में दीन ए इलाही धर्म चलाया? तो ऑप्शन पंद्रह सौ इक्यासी, ऑप्शन बी बिल्कुल सही उत्तर है। धन्यवाद मित्रों, इसी तरह से जो मैं अगले वीडियो में मिलूंगा नए प्रश्नों के साथ, नए विषयों के साथ, महत्वपूर्ण प्रश्नों के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।